उके अलो फ्रेर कैसे हो आप सब मैं वीशी और आप देख रहें बाउन टो इन्वेस यूट्यूब चैनल आज हम TCS सेर के उपर क्या है कि टेक्निकल एनालिसिस करेंगे कितना नीचे जा सकता है कौन से उसके सपोर्ट होंगे बाद में अगर यह उपर जाता है तो कौन से इस होगे तो आज इस वीडियो में हम TCS का पूरा टेक्निकल एनालिसिस करेंगे और दोस्तों अभी तक आपने हमारी चैनल का सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लिजिए क्योंकि हम ऐसे वीडियो हर रोज हर दिन लेते आते हैं और जो बाजुमें तंट अब हम आचुके TCS के चार्ट के उपर पहले हम नॉर्मल एनालिसिस कर लेते हैं मुविंग एवरेज आरे साई क्या-क्या स्टेटस बता रहा है वो देख लेते तो जब मैं मुविंग एवरेज देख रहा हूं तो मेरे को 5 डेज की मुविंग एवरेज पर अगर हाल फिला पड़ेगा आपको कहां सपोर्ट है कहां रजिश्टर से वो देखना पड़ेगा अगर आपको उससे आसपास से कुछ मिल जाता है तब आप बाइक कर सकते हो हाल फिलाल जिस लेवल पे वहां से आप सेल भी नहीं कर सकते हमारी ओर से तो अगर जो हम पार्ट दीन की मुवि देख लेते तो उसका लेवल है 2092 बाद में हम 50 डेश की मुविंग एवरेज देख लेते तो उसका लेवल है 2113 बाद में हम 100 डेश की मुविंग एवरेज देख लेते तो उसका लेवल है 2122 तो यह हो गये मुविंग एवरेज और जो में मुविंग एवरेज है 200 दिन की तो आप इसमें buying set जा सकते हो, तो अभी wait कीजिए, अभी इसका confirmation भी बाग है, जो हमी हरामी बेटन मिले, उसका confirmation भी बाग है, तो हो सकता है, वो confirmation बगरा देते देते, ये 200 दिन की moving एर इसके line उपर निकल जाए, तो अगर ये सब कुछ हो जाता है, तब आप इसमें buy set ले सकते हो लेकिर अभी तक wait कीजिए, जो हमारा RSI का level है, वो हाल फिलाल 42.52 के उपर है, इसका मतले भी ये उतना ज्यादा और बोर्ट जोन में भी अभी नहीं गया, तो हो सकते है आपको और थोड़ी downset देखने को मिले, बाद में और बोर्ट जोन में जाके बाद में आपको upset देख सकते हो, तो अभी इसमें आपको buying नहीं करने है, जब proper signal दे, तब आपको इसमें buying करने, अभी आप इसे watch list में लगा लो, तो ये हो गए हमारी moving origin RSI, अब हम देख लेते, कौन से हमारे support रहेंगे, कौन से हमारे resistance रहेंगे, अभी हमने TCS के चार्ट के उपर support resistance line and trend line drop कर लिए तो अभी इसमें देखते, कौन से हमारे support रहेंगे, कौन से हमारे resistance रहेंगे, अगर वहाँ कुछ होता है, तब आप इसमें buying कर सकते हो, और ये देखो, ये positional and long term के लिए है, तो आप हो सके तो इसमें sell ना कीजिए, उतना अच्छा रहेगा, तो buying इसलिए मैं bolt आओ, तो buying अगर मेरे को करनी है, तो मैं कहां से करूँगा, तो हाल फिलाल जो लेवल पर अभी TCS कड़ा है, वहाँ भी मेरे को एक support दीख रहा है, क्यों दीख रहा है, वो देख लेते, देखो, ये इधर क्या है, थोड़ा upside निकल गया, ये exactly support इधर से एक resistance लिया, तो ये लेवल के आ आ जाए, बाद में आपको buy करना है, तो अगर इधर से मैं अगर लेता हूँ, तो मेरे को proper confirmation और 200 दिन की moving average के line के अबो जब sustain करने लगे, तब मैं इसमें buy आ सकता हूँ, तो ये जो अभी हाल फिलाल जो line थी support line, वो कौन सी थी, वो थी 2031 की, हाल फिलाल इससे touch करके उपर न उपर गया, लेकिन कल ये फिर से नीचे आजए, इसे आगे हुआ है, तो हो भी सकता है, तो मान लेते हैं, अगर ये इसके नीचे जाता है, तब मेरा कौन सा support रहेगा, अगर ये इसके नीचे चला जाता है, फिर से इसको break करके नीचे चला जाता है, तो बाद में जो हमारा support होगा वो होगी rising support line अभी यह rising support line मैंने कैसे डोकी तो इधर से मैंने डोकी इधर से तो इधर देखो एक दो तीन बार यह support लेके उपर गया हाल फिलाग थोड़े आगे के दिन पर जपी यह उपर आया तो वही क्या आसपास ही उपर गया था तो हो सकता है अगर यह इसको break कर के नीचे चला जाए तो यह हमारी rising support line पे support लेके उपर जा सकता है मैं क्या बोटा उपर जा सकता है पूरी तरह से confirmation मिलने के बाद ही आप इसमें buy कर सकते हो तो यह इसके बाद की हमारी support line होगी अगर यह इसको भी break करके नीचे चला जाता है तो हमारी तीसरा support होगा तो वो होगा 1924 का अगर यह इस पे कोई support लेके उपर जाने के signal आपको देता है तब भी आप इसमें buying कर सकते हो यह कहां से मैंने निकला जो हमारा last क्या था लो था वही है अगर इस पे आपको support लेके उपर जाता हुआ दिखे तब भी आप इसमें buying कर सकते हो लेकिन main बात है आपक अप गया कहीं से भी इधर यह तीनों line में से कोई line में से up गया तो इसमें upset कितना देखने को मिल सकता है तो जो हमारी पहली resistance line है वह यह level की होगी मैंने अभी draw नहीं कि मैं draw कर देता हूँ मैंने वह line draw कर दिये और वह line है 2150 की line अगर यह इसके आजपा से फीर से reversal आने का sign देता है तब आप इसमें sell आ सकते हो हो सके तो क्या किजिए इधर से entry लीजिए अगर इधर को इसा signal देता है तो आप थोड़ा सा profit booking करके निकल जाए अगर आपको long term ले जाना है तब कोई दिक्कत है नहीं तब आप इसमें इधर भी रह सकते हो और आगे आने वाले time में इ आपको proper देखना है अगर reversal के sign देता है तभी आपको sell कर रहा है नहीं तो अगर retrace का sign देता है तब wait करके आगे आने वाले दिन में इसको break करके आगे के target आपको मिल सकते है और यह break करने की बात क्यों करा हो क्योंकि आप देख रहे हो देखो एक बार इधर resistance लिया एक बार इधर resistance लिया एक बार इधर resistance लिया अगर यह आपको upset moment में दीखेगा प्रोपर upset इसमें दीखेगा तो सायद इस बार इस लेवल को break करके ऊपर चला जाए तो देखना पड़ता है market कैसा भी यह कर रहा है यह stock कैसा भी यह कर रहा है अगर आपको सब कुछ सहीं लगे तो आप इसमें रह सकते हो और आगे आने वाले दिन में जब भी इसको break करें तब आप इसके आगे के target पे जा सकते है तब आप इसमें exit हो सकते हो अपना थोड़ा सा profit निकाल के और मैंने इसमें फिबोनाची retracement भी लगा के देखा तो हाल फिलाल यह 50% के ratio के आसपा से अभी इ देखने को मिलता है, proper confirmation के साथ, बाद में 200 दिन की average के ऊपर भी मिल जाता है, तब भी आप इसमें buying आ सकते हो लेकिन proper confirmation के साथ होना चाहिए सब कुछ, अगर ऐसा कुछ मिल जाता है तब आप इसमें buying side जा सकते हो, level देखो, 300 का level अगर retrace करता है तब wait करो, अगर reversal दे देता कर देना, आप like comment करोगे, तभी तो हमें motivation मिलेगा, और हम ऐसे वीडियो आगे लेके आएंगे, so please जारो like comment and subscribe कर देना, और हम के आएक indicator पे एक series बना रहे है, बाद में उसमें strategy एड़ करेंगे, और अच्छा response मिलना तो price action भी एड़ करने वाले है, और अगर आपको कुछ ज जूर जाये चलें मिलते हैं अपने next video में, तब तक के लिए टा गुडवाई जाई हिन